दोस्तो पिछले कुछ दिनों से आप में से बहुत सारे लोगों के बार-बार कमेंट आ रहे थे कि मास्टर फिल्म का जो फाइनल कलेक्शन है उसके बारे में वीडियो बनाईए और हमें बताईए कि मास्टर फिल्म ने वर्ल्ड वाइट कितने करोड की कमई कर ली तो दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं आपको पूरा डिटेल में बताने वाला हूँ कि थालापाती वीजे की फिल्म मास्टर ने वर्ल्ड वाइट टोटल कितने करोड की कमई की है तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको बता दे कि थालापाती वीजे और वीजे सेतुपती की फिल्म माश्टर जिसे रिलीज किया गया था 13 जनवरी को और इस फिल्म को बॉक्स ओफिस पर अब लगभग एक महिना कम्पलीट होने को आ चुका है लेकिन दोस्तों फिल्म के जो बॉक्स ओफिस कलेक्शन है उसकी रिपोर्ट मेरे पास आई ये 26 दिन की और अगर बात की जाए कि इस फिल्म ने सुरुआती 26 दिनों में टोटल ग्रोस कलेक्शन कितने करोड का किया तो दोस्तों आपको बताना चाहूंगा कि माश्टर फिल्म ने सिर्फ तमिल नाडू में 137 करोड रुपे का ग्रोस कलेक्शन किया है और इस फिल्म ने तेलगोई स्पेकिंग इस्टेट यानि कि आंधर प्रदेस और तेलंगना में टोटल ग्रोस कलेक्शन किया है 29 करोड यानि कि 29 करोड रुपे का वही दोस्तों माश्टर का करनाट का इस्टेट में कलेक्शन रहा लगभग 17 करोड़ रुपे और केरला इस्टेट से फिल्म ने कमाई है 13 करोड़ 50 लाक रुपे साथ इसाथ दोस्तों आपको बता दे कि माश्टर फिल्म का जो नोर्थ इंडिया का कलेक्शन है वो ग्रोस कलेक्शन है लगभग 7 करोड 50 लाक रुपे नजर डाली जाए और सिज मार्केट के कलेक्शन की यानि कि इंडिया के बाहर फिल्म की कमई क्या रही तो दोस्तों आपको बताना चाहूंगा कि माश्टर फिल्म ने ओर सिज मार्केट से टोटल ग्रोस कलेक्शन के आया 46 करोड यानि कि 46 करोड रुपे इसी के साथ दोस्तो थलापाती वीजे सर के फिल्म माश्टर का जो Worldwide Total Growth Collection होता है वो हो चुका है 250 करोड यानि के 500 करोड रुपे जिहां दोस्तों आपने बिल्कुल सही सुना थलापाती वीजे सर की फिल्म माश्टर ने वर्ल्ड वाइड 200 करोड रुपे की कमई करके बोक्स ओफिस पर ब्लोकबश्टर हिट हो चुकी है विस्तों दोस्तों अगर इस फिल्म को 50% उक्की पेंसी की जगा 100% उक्की पेंसी में रिलीज किया जाता तो फिल्म का जो लाइफटाइम कलेक्शन है वो कम से कम साड़े 300 करोड रुपे रहता लेकिन दोस्तों आप सब जानते हैं कि जिस वक्त माश्टर फिल्म रिलीज अपने राय आप हमें कमेंड बोक्स में कमेंड करके ज़रूर बताएं और आपके अपने इस चेनल एकेवी मीडिया को सब्सक्राइब करना ना भूले